हालो फ्रेंड्स वेलकम बेक टो माई चैनल इन कुकिंग विद रिका पहाडिया आज मैं आपको लोगों किसा शेयर करने जा रहे हूं बेसन की सेव की शांदार रेसिपी इसे बनाना बहुत ही ज्यादा आसान हो जाता है प्लस ही मिंटों में बनकर रेडी हो जाती है इसे बन दाला है 500 g बेसन एक चमच नमक एक चुटकी हल्दी आप चाहे तो हल्दी आपर स्किप भी कर सकते हैं एक चोटी चमच लाल मिर्च पाउडर एक तिहाई चमच काली मिर्च पाउडर दो पिंच हींग अब इन सब को अच्छे से चान लेंगे आप चाहे तो यहाँ पर आद नहीं डाला है बिना बेकिंग पाउडर के बना रही हूँ आप नमकीन में हल्दी बिल्कुल इसकीप कर सकते हैं और बेकिंग पाउडर डाल सकते हैं यह आपकी चोईस है अब मेरे आप लिया है एक चमच अजवाईन इसको हम अच्छे से क्रश करते हुए बेसन के अंदर अब हम सब को अच्छे से मिक्स करेंगे उसके बाद हम इसमें डालेंगे मौयन के लिए तेल यह चोटी तीन चमच के करीब तेल डाला है मैंने आपर मौयन के लिए अब हम इस सब को अच्छे से मिक्स करेंगे यह देखिए इस तरह से हमें दोनों हाथ से प्रेस करते हुए मौयन को मिक्स करना है कि इसमें किसी तरह की कोई गुटली नहीं होनी चाहिए यह देखिए मुट्टी बांद कर देखेंगे यह अच्छे से बंद रहा है लेकिन लिक्विट नहीं है जैसे आप इसे गूंते जाएंगे पांच मिट बात आप देखेंगे कि हमारा बेसंग जो है काफी हार्ड हो गया है यह देखिए मैंने लो रेडी कर लिया है आप देख सकते है मैंने आपर कितना सारा पानी डाला था और यह बिल्कुल आपको जो शेप देना हो जो चीज बनानी हो मैंने आपर मोटी वाली नमकीन का साचा लगाया है और इस तरह से अच्छे से घुमा लेंगे इस तरह से खोल लेंगे उसके बाद इस अच्छे से टाइट करना है यह बिल्कुल नहीं रहना चाहिए अब हम चकली की मशीन को अ मैंने मशीन को अच्छे से घृस कर लिया है मैंने हातों को भी वाल चीज थोड़ा साग्री कर लिया है अब बेसन को एक बार और इस तरह से स्मूथ कर लेंगे यह देखिए हमारा डो बिल्कुल पॉफेक्ट है यहार्ड नहीं होना चाहिए इस मूथ ही होना चाहिए काफी अश्मूथ मैंने दो इस तरह से मशीन के अंदर डाल दिया है मशीन में इस तरह सा एक चोटा सा बटन होता है उपर इसको प्रेस करेंगे तो हमारी मशीन अच्छे से लग जाएगी चैने यह देखिए मैंने मशीन को भी अच्छे से लगा लिया हैं ताइकस लेना है हमें अब मेंने आप पर बहुत सारा ओइल गरम होने के लिए रख दिया है बहुत सारे से मतलब हमें नमकिन को deep fry करना होता है 2 लिए तेल थोड़ा सा जादा ही रखना है हमें तेल को तेज गरम करना है और जिस टाइम पर आप नमकिन डाले उस टाइम पर आपको ताकि आपको बनाने में कोई परिशानी नहीं हो उसके बाद आप गेस का फ्लैम मीडियम कर सकते हैं एक बार तो हमें तेज ओईल ही गरम करना है डालते वक्त आप इसे लो कर दें जाएं इस तरह साप गोल गुमाते जाए और नमकीन बनाते जाएं हमें और मेरे पास प्रेस करने वाली है नमकिन को टर्न कर देंगे जैसे हमारे जा जल जाएे है या लिख भी जाग पीर होती है आप देख सकते हैं नमकिन अच्छी बनी आप पर लहां है और नमकिन इसमेहां नमकिन कर दोटकेट कर देंगे बना है के लिए दूसरा सांचा लगा लिए और इह भारिक नमकीन दीख आप सकते हैं पहले वाले से काफी कर ज़ा हमें इस हो लोवर इंटा प्रेइटे जाना है हमारी नमकीन बहोत ईसली बन जाएगी इस प्रच्री नहीं लगता है क्योंकि हमने तो ४ यह siamo Seb हैisson रहता है, अब सत्तों कोई प्रोब्लम नहावीच not अबस प्लस कोई प्लच आपकर है मैंने इस पंध हैं i.e. काच सब्किन के नि 있다 में एपकोर झायों सरफ प्ल्ड उतफ है उसाद सत्वार गिल काच नहलग से टैक हाथ bunlar प्लीज आप मेरे सिर्पी को जरूर से ट्राइ किजिए का यह बहुत ही अच्छी लगती है बाड़िक यह बनात सकते हैं बैदने हैं और दॉनों तरह बनाकर बताई है मैंने साली नख़किन बनाखर कर लिए अप देख सकते हैं कितनी आच्छी बढ़ी है भषों ही शांदार काफी कुरकूरी कृस्पी है अब लाएक शेर शाचेज चाहिए हुआ ς अगली रेसिपी के साथ तब तक के लिए बाई थांक यू